दोस्तों आज मेरे पास दो अलग अलग स्मार्टफोन है। पहला है ये सैमसंग का keypad mobile और दूसरा है मेरे पास स्मार्टफोन। तो आज के वीडियो में हम ये जानेंगे और सीखेंगे कि कैसे आप अपने keypad mobile से बहुत ही आसानी से आप स्टार नाइन नाइन हैश नंबर का यूज़ करके आप बहुत ही आसानी से बिना इंटरनेट के पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. तो चलिए दोस्तों चलते हैं डायरेक्टली मोबाइल फोन की स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कैसे आपको स्टार नाइन नाइन हैश नंबर का यूज करके पैसे को ट्रांसफर करना है।
दोस्तों बिना इंटरनेट के पैसे भेजना बहुत ही आसान है। हम यहाँ पर सबसे पहले आपको इंटरनेट जो है बंद करके दिखा देते हैं और हमने यहाँ पर इंटरनेट अपना ऑफ कर दिया है। अभी आपको करना यह है कि आपको अपना डायलर पैड ओपन करना है और यहाँ पर आप टाइप करेंगे स्टार नाइन नाइन हैश और उसके बाद आप इसको डायल कर लेंगे उस नंबर से जो आपका बैंक खाते के साथ में लिंक है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर हमारे पास दो सिम कार्ड लगे हैं फोन में, लेकिन जो मेरा बैंक अकाउंट में नंबर लिंक है वो सेकंड सिम वाला है, तो मैं उसको सेलेक्ट कर लूंगा। आपका जो भी सिम कार्ड बैंक खाते में लिंक है आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे कि इस तरीके से आपके पास एसएमएस आएगा, ओके कर लेंगे और ओके करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर लिखा हुआ है select option, Punjab National Bank में हमारा अकाउंट है, ऑटोमेटिकली आ चुका है। अगर आपका एसबीआई बैंक में अकाउंट होगा तो आप यहाँ पर अपना एसबीआई बैंक को यहाँ पर आपको दिखाई देगा ऊपर। और यहाँ पर दोस्तों देखिएगा कि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, send money, request money, check balance, my profile, pending request, transaction, UPI pin. तो यहाँ पर आपको अलग-अलग ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो अभी हमें यहाँ पर पैसे ट्रांसफर करने हैं, तो हम यहाँ पर जो है एक नंबर एंटर करेंगे और यहाँ पर सेंड पर क्लिक करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक टाइप कर लिया है। अब हम सेंड वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। थोड़ा सा आप दोबारा से वेट करेंगे। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन आएगा कि आप जिनको पैसा भेज रहे हैं आप उनके मोबाइल नंबर पर पैसा भेजना चाहते हैं, यूपीआई आईडी पर भेजना चाहते हैं, या फिर आप जो है जो भी आपने पहले से सेव किया हुआ है अकाउंट नंबर तो आप उन पर भेजना चाहते हैं, या फिर आप जिनको पैसा भेज रहे हैं उनके आप बैंक खाता पर और आईएफएससी code के थ्रू पैसा भेजना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर आपको पांचवा नंबर आपको तरीका दिखाता हूँ। लगभग यहाँ पर आपको पांच तरीके देखने को मिल जाते हैं अलग-अलग पैसा ट्रांसफर करने के। तो जो पांचवा नंबर का मैं बटन प्रेस करूंगा और यहाँ पर मैं सेंड पर क्लिक करूंगा। दोबारा से आप थोड़ा सा वेट करेंगे। आप पूछ रहा है कि जो भी आप अकाउंट पर पैसा भेज रहे हैं उनका आईएफएससी code आपको यहाँ पर एंटर करना होगा जिनको आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं। तो हमने दोस्तों यहाँ पर आईएफएससी code एंटर कर लिया है। अब हम यहाँ पर सेंड पर क्लिक कर देंगे। चलिए सेंड पर क्लिक करते ही थोड़ा सा आप दोबारा वेट करेंगे। अब यहाँ पर बोल रहा है जिसको भी आप अकाउंट पर ट्रांसफर कर रहे हैं उनका यहाँ पर आपको सबसे पहले अकाउंट नंबर एंटर करना होगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पर अकाउंट नंबर एंटर कर लिया है। अब हम दोबारा से सेंड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने एक और ऑप्शन आएगा। यहाँ पर पूछ रहा है कि जिनको भी आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं कितना अमाउंट आप ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर सौ रुपये ट्रांसफर करके दिखा देता हूँ। अगर आपको ज़्यादा ट्रांसफर कर रहे हैं तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से अमाउंट एंटर करेंगे और उसके बाद सेंड पर क्लिक कर देंगे।
चलिए हमने सेंड पर क्लिक किया। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शंस आएगा। आप पूछ रहा है कि आप रिमार्क में कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं। तो जैसे अगर आप अपनी फैमिली मेम्बर को ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आप लिख सकते हैं कि ब्रदर, सिस्टर या फिर अपने किसी फादर मदर को दे रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है अपने फादर मदर डाल सकते हैं। तो जैसे मैं मान के चलो मैं वाइफ को डाल रहा हूँ या फिर मैं सेल्फ कर लेता हूँ, यानी कि मैं खुद के ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर सेल्फ लिखा। आप कुछ भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आपको सेंड पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों जिसको भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं उनका जो भी आपने यहाँ पर डिटेल फिलअप करी थी वो एक बार आप दोबारा से चेक कर लेंगे, उनका अकाउंट नंबर, आईएफएससी code और जितना भी पैसा आप भेज रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले यूपीआई पिन एंटर करना होगा। जब भी दोस्तों आपने भीम, गूगल पे, फ़ोन पे एप्लीकेशन में अपना अकाउंट बनाया होगा तो आपने वहाँ पर अपना भीम यूपीआई पिन बनाया होगा, उसी को आपको एंटर करना है। अगर आपको नहीं पता कि आपका यहाँ पर भीम यूपीआई पिन क्या है तो आपको करना यह है दोस्तों कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा कि कैसे नया यूपीआई पिन बनाया जाता है। उस वीडियो को आप बाद में ज़रूर देखना। लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर अपना पिन को एंटर कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर सेंड पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आप देख पाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर इजीली पैसा ट्रांसफर हो चुका है सक्सेसफुली और हमने जिस अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करे हैं उस अकाउंट पर पैसा भी आ चुका है। अगर आप इस अकाउंट को फ्यूचर के लिए सेव करना चाहते हैं तो आप एक प्रेस करेंगे और ये अकाउंट डिटेल आपको बार-बार फिल नहीं करनी पड़ेगी। और इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से बिना इंटरनेट के स्टार नाइन नाइन हैश के थ्रू पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं।
I hope दोस्तों आप समझ पाए होंगे कैसे आपको स्टार डबल नाइन हैश नंबर का यूज़ करके पैसे को ट्रांसफ़र करना है। हालांकि दोस्तों यूपीआई पिन कैसे बनाया जाता है ऑफलाइन और ऑनलाइन, इस पर मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपको वीडियो देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको ऊपर आई बटन पर लिंक मिल जाएगी, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको हमारी तरफ से लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिले सबसे पहले।